गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं नेहा खंडेलवाल आज की कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा पाँचवीं गणित विषय और बच्चों इसमें हमारा चौदहवां अध्याय है परिमाप और क्षेत्रफल। तो बच्चों आज हम इस अध्याय में करेंगे परिमाप की अवधारणा की समझ कि परिमाप किसे कहते हैं और परिमाप को कैसे ज्ञात किया जाता है। तो करते हैं बच्चों, देखो यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है शीला। जो बच्चों शीला है वो उसकी जो ओढ़नी है उसके चारों तरफ क्या लगाना चाहती है, गोटा लगाना चाहती है, यानी इस ओढ़नी के चारों किनारों पर वह गोटा लगाना चाहती है। तो बच्चों हमें याद करना है गोटे की लंबाई, यानी इसकी ओढ़नी के चारों तरफ जो गोटा लगाया जाएगा उसकी कुल लंबाई कितनी होगी। तो बच्चों इसके लिए हम क्या करेंगे, बच्चों इसके लिए हम ओढ़नी के चारों किनारों की लंबाई को जोड़ लेंगे। देखिए बच्चों ये ओढ़नी कैसी है, आयताकार है, यानी इसमें आमने सामने की भुजा कैसी है, बराबर है। तो बच्चों गोटे की लंबाई को निकालने के लिए हम ओढ़नी के चारों किनारों की लंबाई को जोड़ते हैं। देखिए बच्चों जो ये ओढ़नी है उसकी ये भुजा है तीन मीटर, ये वाली भुजा है एक मीटर। तो बच्चों इसके सामने वाली भुजा भी कितनी होगी, तीन मीटर। और बच्चों इसके इधर वाली भुजा कितनी होगी, एक मीटर, क्योंकि बच्चों आयत की आमने सामने की भुजाएं होती है बराबर। अब ओढ़नी के चारों तरफ की भुजाओं की लंबाई हम ज्ञात करते हैं, तो हम इसे जोड़ते हैं तीन प्लस एक प्लस तीन प्लस एक, तो कितने हो गए, तीन और एक होते हैं चार, चार में तीन जोड़ते हैं तो कितने होते हैं, सात, सात और एक होता है आठ। तो बच्चों इसके ओढ़नी के चारों तरफ की लंबाई हो गई है आठ मीटर, यानी बच्चों जो ओढ़नी है उसमें आठ मीटर गोटा लगेगा। तो बच्चों ओढ़नी के चारों तरफ की लंबाई और गोटे की लंबाई बराबर हो गई है और वो कितनी हो गई है, आठ मीटर। तो बच्चों इस तरह से हम इसके चारों तरफ की लंबाई को ज्ञात कर सकते हैं। अब देखिए बच्चों यहाँ पर आपको कुछ आकृतियां दिखाई दे रही है। जब ये आकृति हम बनाते हैं, यानी ये चीजें हम बनाते हैं, तो भी इसके चारों तरफ की हम क्या करते हैं, लंबाई को नापते हैं। जैसे बच्चों फोटो फ्रेम बनता है तो भी इसके चारों तरफ की लंबाई को नापा जाता है। इसी तरह मेज पोश बनाने के लिए भी इसके चारों तरफ की लंबाई यानी चारों भुजाओं का योग किया जाता है। बच्चों खेत की बाड़बंदी करते हैं तब भी हम खेत के चारों तरफ की जो दीवारें हैं उसको क्या करते हैं, नापते हैं। और मकान की चार दीवारी बनाने के लिए भी हम उसको नापते हैं। तो बच्चों चारों तरफ की नाप क्या कहलाती है, परिमाप, यानी किसी बंद आकृति के चारों ओर की माप का योगफल उसका परिमाप होता है। बच्चों वह आकृति कैसी होनी चाहिए, बंद आकृति होनी चाहिए, यानी बंद आकृति के चारों ओर की माप का योगफल होता है परिमाप।
अब देखिए बच्चों, यहाँ पर आपको कुछ आकृतियाँ दिखाई दे रही है जिसका हमें परिमाप ज्ञात करना है। और बच्चों, परिमाप कैसे ज्ञात करते हैं? उस आकृति के चारों भुजाओं का योगफल होता है परिमाप। तो सबसे पहले बच्चों यहाँ पर है ए आकृति जिसका हमें परिमाप ज्ञात करना है। तो देखिए बच्चों, ये वाली आकृति है आयताकार आकृति, यानी अगर इसकी ये वाली भुजा 150 मीटर है तो इस भुजा के जो सामने वाली भुजा है वो भी होगी 150 मीटर। अब बच्चों, इस आयत की जो ये वाली भुजा है वो 60 मीटर है तो इसके इधर वाली भुजा भी 60 मीटर ही होगी। अब इसका परिमाप ज्ञात करते हैं तो हम बच्चों यहाँ से शुरू करते हैं, यानी यहाँ से ये वाली लंबाई कितनी है? 150 मीटर। इसके बाद में बच्चों ये वाली लंबाई कितनी है? 60 मीटर। अब ये वाली लंबाई 150 मीटर। अब बच्चों ये वाली लंबाई कितनी है? 60 मीटर। अब बच्चों परिमाप हमें निकालना है, यानी चारों भुजाओं का योगफल हमें करना है, तो हम इसे जोड़ते हैं। देखिए बच्चों, यहाँ पर जीरो है तो जीरो ही आएगा, यहाँ पांच है, पांच में हमें जोड़ने हैं छह, तो कितने होते हैं? ग्यारह। ग्यारह में पांच जोड़ने पर कितने आते हैं? सोलह, और सोलह में छह जोड़ने पर कितने आते हैं? बाईस। तो बच्चों यहाँ पर जो दो है वो यहाँ लिखेंगे और जो दहाई का अंक है दो उसकी लगा देंगे हासिल। अब बच्चों यहाँ पर है एक और ये है एक, एक और एक होते हैं दो, दो में दो हासिल की जुड़ी तो कितने हो गए हैं? चार। तो बच्चों इस आयताकार आकृति का परिमाप हो गया है 420 मीटर। अब देखिए बे आकृति देखिए बच्चों, इसका परिमाप हमें ज्ञात करना है, तो बच्चों इसका परिमाप हम नहीं ज्ञात कर सकते हैं। इसी तरह बच्चों जो स आकृति है उसका परिमाप भी हम नहीं ज्ञात कर सकते हैं, क्योंकि बच्चों परिमाप में चारों तरफ की भुजाओं का योग किया जाता है, लेकिन इसमें हम इनका योग नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते हैं बच्चों? क्योंकि ये दोनों आकृतियां कैसी है? बंद आकृतियां नहीं है। परिमाप केवल बंद आकृति का ही होता है। बच्चों जो परिमाप होता है वो केवल बंद आकृति का ही होता है। बच्चों ये आकृति बंद नहीं है क्योंकि ये यहाँ से शुरू है और यहाँ पर खत्म है, यानी इसको बंद नहीं करा जा सकता। इसी तरह बच्चों ये आकृति भी यहाँ से खुली हुई है, इसलिए ये भी बंद आकृति नहीं है। आकृति ब व स बंद आकृतियां नहीं है, अतः इनका परिमाप ज्ञात नहीं किया जा सकता है। बच्चों बंद आकृति का ही परिमाप ज्ञात करते हैं, जो आकृति बंद नहीं है उसका परिमाप हम ज्ञात नहीं कर सकते हैं, क्योंकि बच्चों परिमाप की परिभाषा ही क्या होती है? किसी भी बंद आकृति के चारों भुजाओं का योगफल होता है परिमाप। अब बच्चों कुछ गतिविधि हम यहाँ पर करते हैं। देखिए कोई आकृति इस प्रकार की हो तो आप उसका परिमाप किस प्रकार ज्ञात करेंगे। देखिए बच्चों, यहाँ पर आपको एक आकृति दिखाई दे रही है। अगर समझ लो ये वाली आकृति है और इसका हमें परिमाप ज्ञात करना है तो हम इसका परिमाप कैसे ज्ञात करेंगे? तो बच्चों, इसका परिमाप कैसे करेंगे हम? इस आकृति की किनारी पर धागा रखकर इसे पूरा नापते हैं और फिर उस धागे को स्केल से मापकर परिमाप ज्ञात किया जा सकता है। अब देखिए बच्चों, इस आकृति का परिमाप हम कैसे ज्ञात करेंगे? जैसे हमने यहाँ से शुरू किया धागा रखना। अब देखिए बच्चों, धागे को हम इस तरह से इसके चारों तरफ लगाते जाएंगे। बच्चों, जब इस धागे को हम चारों तरफ इसके लगा देंगे तो इस धागे की जो लंबाई आएगी उसको हम नापेंगे स्केल से, तो वो धागे की जो लंबाई है वो है इसका परिमाप। तो बच्चों, इस तरह से इस आकृति का हम परिमाप ज्ञात कर सकते हैं। अब बच्चों, हम यहाँ करते हैं नियमित आकृतियों का परिमाप ज्ञात करना। सबसे पहले देखिए बच्चों, नियमित आकृति कहते किसे हैं? ऐसी सभी आकृतियां जिनकी भुजाएं समान माप की होती है तथा उनके सभी कोण भी समान माप के हो, नियमित आकृतियां कहलाती है। बच्चों, नियमित आकृतियां उसे कहते हैं जिसकी सभी भुजाएं समान नाप की होती है। जैसे बच्चों, यहाँ पर मैंने एक त्रिभुज बनाया है। इस त्रिभुज के बच्चों अगर तीनों भुजाएं ही एक ही नाप की हो यानी समान नाप की हो तो यह आकृति हो गई है नियमित आकृति। इसी तरह बच्चों, अगर मैंने बनाया है एक वर्ग और वर्ग की अगर चारों भुजाएं बराबर नाप की है तो यह भी आकृति हो गई है नियमित आकृतियां। तो बच्चों, इन्हें कहते हैं नियमित आकृतियां और इन आकृतियों के जो कोण होते हैं वो भी समान नाप के होते हैं। जैसे बच्चों, त्रिभुज के ये तीनों कोणों का नाप बिल्कुल समान होगा। इसी तरह बच्चों, इस वर्ग के चारों कोणों का नाप भी बिल्कुल समान ही होगा। तो ये आकृतियां कहलाती हैं नियमित आकृतियां। अब बच्चों, नियमित आकृतियों का परिमाप ज्ञात करना हम सीखते हैं। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है एक त्रिभुज। त्रिभुज में बच्चों तीन भुजाएं हैं और प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी है? 10 सेंटीमीटर। तो बच्चों, तीनों भुजाओं की लंबाई ही बराबर है, इसलिए यह जो आकृति है वो कैसी है? नियमित आकृति। अब बच्चों, इसका हमें क्या ज्ञात करना है? परिमाप। आकृति ए का परिमाप हमें निकालना है। तो बच्चों, परिमाप ज्ञात करना आपको आता ही है कि इसके चारों भुजाओं का योगफल यानी चारों तरफ की भुजाओं का योगफल परिमाप कहलाता है। देखिए बच्चों, हमने सबसे पहले ये भुजा की लंबाई लिखी, कितनी है? 10 सेंटीमीटर। इसकी ये वाली भुजा की लंबाई भी है 10 सेंटीमीटर और ये वाली भुजा की लंबाई भी है 10 सेंटीमीटर। अब इसके तीनों भुजाओं की लंबाई को हम जोड़ देते हैं तो कितने होते हैं? 10 और 10 होते हैं 20। 20 में 10 जोड़ने पर आते हैं 30 सेंटीमीटर, यानी जो ये त्रिभुज है उसका परिमाप हो गया है 30 सेंटीमीटर।
तीनों भुजाएं समान हैं, अतः इसे इस प्रकार भी कर सकते हैं। देखिए बच्चों, नियमित आकृतियों की तीनों भुजाओं की लंबाई बराबर होती है, इसलिए हम इसे कैसे कर सकते हैं, तीन गुणा दस बराबर तीस सेंटीमीटर। बच्चों दस को अगर हम तीन बार जोड़ते हैं या फिर 10 को 3 से गुणा करते हैं, उत्तर बराबर ही आता है, क्योंकि इसमें भी 30 आता है और इसमें भी 30 आता है। तो बच्चों नियमित जो आकृतियां होती है उसकी सभी भुजाएं बराबर होती है, इसलिए बच्चों एक भुजा की लंबाई को अगर हम जितनी भुजा होती है उससे गुणा कर देते हैं तो उत्तर वो बराबर ही आता है। तो बच्चों वो उसका होता है परिमाप। तो बच्चों यहाँ पर तीन भुजाएं हैं और प्रत्येक भुजा की लंबाई 10 सेंटीमीटर है, तो 10 सेंटीमीटर को अगर हम 3 से गुणा कर देते हैं तो आ जाता है 30 सेंटीमीटर, जो कि इस त्रिभुज का परिमाप है। अब करते हैं बच्चों दूसरी आकृति का परिमाप ज्ञात। देखिए बच्चों यह एक वर्ग है, इसमें बच्चों प्रत्येक भुजा है 12 सेंटीमीटर की, यानी ये आकृति कैसी है, ये आकृति है नियमित आकृति। अब देखिए बच्चों नियमित आकृति का हमें ज्ञात करना है परिमाप। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इस आकृति में भुजाएं कितनी है। इसमें भुजा है 4 और भुजा का माप कितना है, यानी एक भुजा का माप है 12 सेंटीमीटर। तो बच्चों परिमाप ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, भुजाओं की संख्या को भुजा की माप से कर देंगे गुणा, यानी भुजाओं की संख्या है 4, 4 को एक भुजा की लंबाई है जित 12, उससे कर देंगे गुणा। तो बच्चों 12 गुणा 4 करने पर कितने आते हैं, 4 दूना 8 और 4 एकम 4, तो कितने आ गए हैं 48 सेंटीमीटर। और बच्चों अगर हम इसे अलग-अलग जोड़ते हैं तो भी 48 सेंटीमीटर ही आते हैं। जोड़कर देखते हैं बच्चों 12 को 4 बार, देखिए जो 2 और 2 होते हैं 4, 4 में 2 जोड़ने पर आते हैं 6, 6 में 2 जोड़ने पर आते हैं 8, 1 और 1 2 होते हैं, 2 में 1 जोड़ेंगे तो आते हैं 3, 3 में 1 जोड़ने पर आते हैं 4। तो देखिए बच्चों 12 को अगर हम 4 बार जोड़ते हैं या फिर 12 को 4 से गुणा करते हैं, उत्तर बिल्कुल बराबर ही आता है। तो इस वर्ग का परिमाप कितना हो गया है, 48 सेंटीमीटर। अब करते हैं बच्चों अगली आकृति का हम परिमाप ज्ञात। देखिए बच्चों यह है आकृति कैसी है, एक पंचभुज है, क्योंकि इसमें 5 भुजाएं हैं, 1 2 3 4 और 5। और बच्चों पांचों भुजाओं की ही लंबाई बराबर है, ये भी 7 सेंटीमीटर, ये भी 7 सेंटीमीटर, ये भी 7 सेंटीमीटर और ये भी 7 सेंटीमीटर। तो बच्चों पांचों भुजाओं की लंबाई बराबर है, तो यह आकृति कैसी हो गई है, नियमित हो गई है। तो बच्चों नियमित आकृति का हमें ज्ञात करना है परिमाप। तो बच्चों सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें कितनी भुजाएं हैं। तो बच्चों भुजाओं की संख्या है इसमें 5 और भुजा की लंबाई कितनी है, तो भुजा की लंबाई है बच्चों 7 सेंटीमीटर। तो बच्चों एक भुजा की लंबाई को हम भुजाओं की संख्या से क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। यानी बच्चों भुजाओं की संख्या से हमने गुणा किया है तो 5 गुणा 7 हमने यहाँ लिखा है।
तो बच्चों सात को पांच से गुणा करने पर कितने आते हैं? सात पंजे पैंतीस। तो बच्चों इस आकृति का परिमाप हो गया है पैंतीस सेंटीमीटर। इसी तरह बच्चों अगर हम इन सभी भुजाओं की लंबाई का अलग-अलग जोड़ करते हैं तो भी इसका परिमाप पैंतीस सेंटीमीटर ही आएगा। अब जोड़ते हैं बच्चों, इसकी एक भुजा की लंबाई है सात सेंटीमीटर। इसी तरह बच्चों सभी भुजाओं की लंबाई बराबर है, यानी सात सात सेंटीमीटर को हम जोड़ देते हैं पांच बार। तो देखिए बच्चों कितना आता है, सात और सात होते हैं चौदह, चौदह में सात जोड़ने पर आते हैं कितने, इक्कीस, इक्कीस में सात जोड़ते हैं तो आते हैं अट्ठाईस, और अट्ठाईस में सात जोड़ने पर कितने आते हैं, पैंतीस। तो बच्चों इसका योगफल भी आ गया है पैंतीस। तो बच्चों या तो सात को पांच बार जोड़िए या फिर सात को पांच से गुणा कीजिए, हमारा परिमाप बिल्कुल बराबर ही आएगा। तो बच्चों आज हमने परिमाप ज्ञात करना सीखा है और परिमाप किस तरह ज्ञात किया जाता है बच्चों, किसी भी बंद आकृति के चारों ओर का योगफल यानी चारों तरफ की भुजाओं का योगफल कहलाता है परिमाप। तो बच्चों अब हम अगली कक्षा में करेंगे क्षेत्रफल ज्ञात करने की अवधारणा का परिचय। तो मिलते हैं अगली कक्षा में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।